हे गाइस, दोस्तों अगर आप भी हमारी तरह कोई भी iPhone इस्तेमाल करते हैं, आईपैड इस्तेमाल करते हैं या फिर आईपॉड टच इस्तेमाल करते हैं, कहने का मतलब कि आप कोई भी अगर iOS डिवाइस इस्तेमाल करते हैं उसमें डेटा लॉस रिलेटेड कोई भी इशू होता है किसी भी सिचुएशन में, तो आप उसे 100% रिकवर कर सकते हैं। और इतना ही नहीं, चाहे कितना भी कोई भी प्रॉब्लम आता है वो सबको फिक्स कर सकते हैं। आपको एक complete all in one software बता रहे हैं जिसका नाम है UltFone iOS data recovery. इस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करके आप एक से बढ़ के एक चीज़ कर सकते हैं। चलिए बताते हैं आप। ये सॉफ्टवेयर जो है विंडोज़ और मैक दोनों के लिए आता है और इससे आप किसी भी सिनेरियोज में डेटा को रिकवर कर सकते हैं, जैसे एक्सीडेंटल डिलीट हो, फ़ोन ब्रोकन हो गया हो, डैमेज हो गया हो, factory reset हो गया हो, या फिर लॉक डिसेबल हो गया हो, iOS को डिग्रेड करना हो, अपग्रेड करना हो, या फिर iOS को जेल ब्रेक करना हो, या फिर डिवाइस लॉस्ट हो गया हो, वो मिला हो उस समय, या फिर वायरस अटैक हो, सिस्टम फेलियर हो, किसी वजह से आप डेटा को रिकवर कर सकते हैं हर सिनेरियो में। टोटल 30 प्लस फाइल टाइप्स को सपोर्ट करता है, चाहे वो टेक्स्ट मैसेजेस हो, आपका एसएमएस हो, कॉन्टैक्ट्स हो, हर चीज़, मीडिया फाइल्स में photo, video, WhatsApp messages, audio वगैरह हर चीज़, ऐप डाटा किसी भी सोशल मीडिया का हो, चाहे व्हाट्सअप, वी चैट, वाइब, कोई भी हो, सबका डेटा को कंप्लीट रिकवर कर लेता है ये। और इसमें दो सॉल्यूशन करने के लिए आपको मिया दिया गया मोड, जैसा कि पहले रिट्रीव फाइल फ्रॉम backup और दूसरा है recover file without taking backup, दोनों आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और आपको बता दें कि जैसे ये सब भी अगर प्रॉब्लम होता है, कुछ अगर इशूज होता है, जैसे एप्पल का लोगो स्टक हो जाता है, रिकवरी मोड लूप में चला जाता है, बार बार स्टार्ट नहीं हो रहा है, या फिर फ्रोजन हो जाता है, ब्लैक स्क्रीन ऑफ डेथ हो जाता है, या फिर डिसेबल हो जा रहा है, और या फिर आपने अटैम्प्ट किया डेटा रिकवरी लेकिन सक्सेसफुल नहीं हुआ, तो इस तरीके से जितने भी इशूज़ होते हैं उन सबको आराम से ये हैंडल कर सकता है। सपोर्टेड डिवाइसेस का लिस्ट पूरे पूरे कंप्लीट सभी तरह के iPhone, आईपैड और आईपॉड टच को सपोर्ट करता है। ओके, तो अब चलिए आपको प्रैक्टिकली दिखाते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पे कि किस तरीके से आप UltFone iOS data recovery का इस्तेमाल करके सारे एक्शन जो मैंने बताया वो परफॉर्म कर सकते हैं। सो गाइस, डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करेंगे तो आप UltFone iOS data recovery के ऑफिशियल वेब पेज पे चले जाएंगे, जहां से आप इसे मैक के लिए या फिर विंडोज़ के लिए, हमारे पास विंडो है तो इसे हम फ्री में डाउनलोड कर लेंगे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए। इंस्टॉल करेंगे, बहुत छोटा सा सॉफ्टवेयर है और मिनटों में इंस्टॉल हो जाता है। एक बार इंस्टॉल हो जाता है तो इसे आपको स्टार्ट करना होगा और ये लॉन्च हो रहा है। जैसे ही लॉन्च होगा आपके पास कुछ ऐसा इंटरफेस मिलेगा। इस इंटरफेस में आपको बहुत सारे ऑप्शन है, जैसे recover data from iOS device, 35 type के डेटा, सिम से, डिवाइस से, पिक्चर, व्हाट्सअप, ईटीसी सब कुछ आप कर सकते हैं। इसके बाद आप आईट्यून्स वगैरह से भी, थर्ड पार्टी backup टूल से आप backup ले सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं डेटा icloud से, चाहे जो भी सिंक कर सकते हैं, backup रिस्टोर कर सकते हैं, व्हाट्सअप, लाइन, वाइबर, वीचैट वगैरह फिक्स कर सकते हैं कोई भी iOS सिस्टम का प्रॉब्लम है। तो चलिए एग्जाम्पल के लिए, डेमोन्स्ट्रेशन के लिए हम आपको दिखाते हैं ये वाला ऑप्शन, और इसमें आपको फ़ोन को कनेक्ट करना होगा। सबसे मैं अपना ये एक्स आर फ़ोन जो है iPhone मैंने कनेक्ट कर दिया। आप यहाँ पे चाहें तो किसी भी तरह का डेटा, चाहे फ़ोटो, वीडियो, वॉइस मेल्स, जो चाहिए आपको वो सारा सिस्टम डेटा आप रिकवर कर सकते हैं, आप चाहे तो पूरा कर सकते हैं और कोई सेलेक्टिव भी कर सकते हैं। थर्ड पार्टी ऐप डेटा का भी कोई डेटा जो है वो आप आराम से यहाँ पे रिस्टोर कर सकते हैं, रिकवर कर सकते हैं। यहाँ पे कंफर्मेशन पूछ रहा है, आप इसे कंटिन्यू करना होगा। और देखिए एनालिसिस करने लगा, एनालाइज कर रहा है पूरा डेटा का और देखिए स्कैन कर रहा है अभी। और जैसे स्कैन होगा देखिए यहाँ पे फ़ोटोज़ और कुछ वीडियोस जो है यहाँ पे आपको दिखाने लगे 1642। धीरे धीरे सब कुछ जैसे जैसे स्कैन प्रोग्रेस होगा, जो डेटा आप सेलेक्ट किए हैं वो यहाँ पे आपको दिखने लगेगा। देखिए कैलेंडर्स वगैरह भी दिखने लगा है। यहाँ पे आपसे पासवर्ड पूछ रहा है बीच में अगर कुछ इशू होता है तो। और ये देखिए हमारे पास बहुत सारे डेटा आ गए जो कि डिलीटेड हैं कुछ। यहाँ पे फ़ोटोज़ और वीडियोज़ हम कुछ इसमें से सेलेक्ट करेंगे और आपको दिखाएंगे रिकवर करके। देखिए मैसेजेस भी आ गए और कैलेंडर्स आ गए, सफारी बुक्स आ गए, इतने सारी चीज़ है, ऐप डॉक्यूमेंट्स हैं। तो आप जो चाहते हैं इसमें से आपका जो मर्जी वो आपका डेमो के लिए मैं यहाँ से कुछ डिलीटेड फाइल्स हैं, जैसे कुछ फ़ोटोज़ हैं जो हम सेलेक्ट करते हैं और उनको आपको रिकवर करके दिखाएंगे। जब आप सेलेक्ट कर लेंगे उन्हें, उसके बाद आपको यहाँ पर रिकवर टू पीसी करना होगा और डेस्कटॉप मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ, डेस्कटॉप पर रिकवर करूँगा, ओके करता हूँ। ये देखिए हंड्रेड परसेंट रिकवरी सक्सेसफुल हो गया और बहुत आसानी से आप इसे रिकवर कर सकते हैं। देखिए फ़ोटोज़ में हम देख रहे हैं आपको, ये हमारे सारे फ़ोटोज़ थे जो हमने रिकवर किए। मैं आपको दिखाता हूँ ओपन करके, ये देखिए बिल्कुल क्लियरिटी के साथ एक्यूरेट रिकवरी हो जाता है, चाहे जिस तरह का पीएनजी हो, जेपीजी हो, वीडियो कोई भी फॉर्मेट हो, हर तरह का डेटा फाइल्स वगैरह आसान तरीका। अगर इसे परचेज करना चाहते हैं तो यहाँ पे बहुत सारे आपके पास ऑप्शंस हैं, जैसे कि आप मंथली लाइसेंस ले सकते हैं 45 पे, उसके बाद आपको ईयरली है तो 49 पे, लाइफ टाइम 59 पे, तो लाइफ टाइम लेना ज़्यादा बेहतर रहेगा आपको।
तो गाइस कैसा लगा आपको ये UltFone iOS data recovery? अगर अच्छा लगा, इसे परचेस करना चाहते हैं, इसका फ्री वर्जन से आप सेटिस्फाइड है तो ट्राई जरूर कीजिएगा इसका प्रीमियम वर्जन। प्लान्स आपको मैंने बता दिया है, अगर नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आपको आप बाई करना है तो वहां जाकर परचेस कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। Thanks for watching guys, bye bye.